अगर अभी तक आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कर ले और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आपको हमारे आने वाली वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिल सकें हलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माई चैनल फ्रेंड्स आज मैं आपको स्टाइलिश फैंसी टॉप बनाना बताऊंगी यह मैंने देड मिटर का फेबरिक लिया हुआ है फेबरिक को मैंने फोर फोल्ड किया हुआ है यह मेरी फोर लेयर है इसकी लेंथ मैंने 25 इंच रखी है यह हमारी 24 इंच रेडी होगी, एक इंच हमें सिलाई के लिए रखेंगे, और शॉल्डर में 7.5 इंच रखूँगी, 7.5 इंच पर हमें निशान लगा देना है, और आम होल की लेंथ में 7 इंच रखूँगी, 7 इंच पर निशान लगाते हुए हमें सिधी लाइन ड्रो कर देनी है, आम होल के लिए, और यहां से हम चेश्ट का मेजरमेंट लेंगे, चेश्ट आपकी जो प्यों सिडी वाइड बाइ 4 करके उसमें 2 इंच एड कर देना है, स्लाइ मार्जिन के लिए, मैंने 11 इंच पर निशान लगाया है, और सिधी लाइन ड्रो कर दी है, बैक आम होल के लिए हम 1 इंच पर निशान लगाएंगे, और दोनों निशानों पर हमें राउंड शेप ड्रो कर देना है, और उपर से एक निशान हम 14 इंच पर लगाएंगे कमर की चोड़ाई के लिए यहाँ से हमें कमर की चोड़ाई का फोर्थ पार्ट लेना है और उसमें भी हमें 2 इंच प्लस कर देना है सिलाई मार्जिन के लिए मैंने 10 इंच पर निशान लगाया है और नीचे से हम हिप की चोड़ाई का फोर्थ पार्ट लेंगे और उसमें भी हम दो इंच प्लस कर देंगे सिलाई मार्जिन के लिए मैंने 11 इंच पर निशान लगाया है और दोनों निशानों को मिलाते हुए हमें लाइन ड्रो कर देनी है और गले की चोड़ाई में चार इंच रखूँगी और आगे की गले की लंबाई भी में चार इंच रखूँगी और पीछे की गले की लंबाई में धाई इंच रखूँगी और दोनों निशानों पर हमें बोर्ट शेप ड्रो कर देना है फ्रांट और बैक नेक के लिए सबसे पहले हम बैक नेक और बैक आम होल की कटिंग कर देंगे यह देखे मैंने इसकी कटिंग कर दी है अभी हम इसमें से एक पाट को निकाल देंगे और इसे वापस से डबल फोल्ड करते हुए हम फ्रांट नेक और फ्रांट आम होल की कटिंग कर देंगे यह मैंने इसकी कटिंग कर दी है और यह मेरे दो पीसे फ्रांट और बैक के लिए अब भी हमें एक और एक्स्ट्रा फैब्रिक लेना है इसे मैंने डबल फोल्ड किया हुआ है मेरी सैट है जो मेरी बंद वाली सैट है और हम धाई इंच पर निशान लगाएंगे बंद वाली सैट से हमें धाई इंच पर निशान लगा देना है नीचे तक हम इसमें धाई इंच पर निशान लगा देंगे उपर से नीचे तक धाई इंच पर निशान लगाते हुए हमें इसमें लैंड रो कर देनी है अभी इसके आगे हम फ्रंट का पाट रखेंगे जो हमने लाइन ड्रो की है उसके आगे हमें फ्रंट का पाट रखना है और इसका नेक और आम हॉल और हम इसे साइड से भी ड्रो कर देंगे इसे ऐसे ही हमें ड्रो कर देना है अभी इसे हम हटा देंगे और इसकी length में 14 इंच रखूंगी 14 इंच पर निशान लगाते हुए हम इसमें सीदी land draw कर देंगे नीचे से अभी इसे हम cut कर देंगे, यह मैंने इसकी cutting कर दी है, अभी इसे हम खोल देंगे और ये कुछ इस तरह से नजर आएगा और नीचे से हमें इसमें तिर्ची लाइन ड्रो करनी है आध्य आम होल तक हम इसमें तिर्ची लाइन ड्रो कर देंगे एक साइट के आम होल तक हमें इसमें तिर्ची लाइन ड्रो कर देनी है नीचे तक अभी इसे हम कट कर देंगे और यह नीचे का पाठ हमारा किसी काम कर नहीं है उपर का पाठ ही हम यूज करेंगे अभी हम स्लीव की कटिंग करेंगे फेबरिक को मैंने फोर फोल्ड किया हुआ है स्लीव की लेंथ में 6 इंच रखूंगी इसमें मैं नॉर्मल स्लीव ही बना रही हूँ और उपर से स्लीव की चोड़ाई मैंने 8 इंच रखी है और कैप स्लीव की लेंध में तीन इंच रखोंगी और बंद वाली साइट से भी हमें तीन इंच पर निशान लगा देना है और सिधी लाइन ड्रो कर देनी है और खुली वाली साइट से हम देर इंच पर निशान लगाएंगे सिलाई मार्जिन के लिए और हमें इसमें स्लिव का शेव ड्रो कर देना है राउंड में हम इसमें स्लिव का शेव ड्रो कर देंगे और नीचे से स्लिव की चोड़ाई में 7 इंच रखूंगी 7 इंच पर निशान लगाते हुए हमें इसमें सिधी लाइन ड्रो कर देनी है और साइट से भी हम लाइन डो कर देंगे अभी से हम कट कर देंगे और ये मेरी दो स्लिव है तो चलिए बढ़ते स्टिचिंग की तरफ सबसे पहले हमें फ्रंट का पाट लेना है फ्रंट का पाट हमें उल्टा रखना है और जो हमने एक्ष्टा फेब्रिक वाला पाट कट किया था उसे हमें इसके उपर उल्टा रखना है और इस तरह से हम इसके शॉल्डर मिला लेंगे दोनों शॉल्डर मिलाने के बाद जो सेंटर में एक्ष्टा फेब्रिक बचेगा उसमें हम बड़ी बड़ी प्लीट्स लगाएंगे इसमें हमें सिर्फ दो ही प्लीट्स लगानी है जिस तरह से आफ वीडियो में देख सकते उस तरह से हमें इसमें दो प्लीट्स लगानी है इसे हम पीन से सिक्यूर कर लेंगे और इसके नैक पर हमें सिलाय लगा देनी है इसके नैक पर हम सिलाय लगा देंगे ये देखे मैंने इसमें सिलाय लगा दी है और दो प्लीट्स भी लगा दी है अभी हम इसमें छोटे-छोटे कट लगाएंगे और कट लगाने के बाद हम फैब्रिक को सीधी साइट पर पलट देंगे और इससे आप चाहे तो प्रेस लगवा लिजे और जो इसकी बॉर्डर है उसे डबल फोल्ड करते हुए हमें इसमें सिराय लगा देनी है और इसे हमें आटेच कर देना है में फैब्रिक के साथ और बैक नेक पर हम तिरची पटी आटेच करेंगे और इसे डबल फोल्ड करते हुए अंदर की साइट मोड देंगे ये देखे मैंने इसमें रेडी कर लिया है फ्रंट का पार्ट और बेक पाट में भी मैंने तिर्शी पटी अटेज़ कर दी है अभी राइट पाट के उपर दुसरा पाट हम उल्टा रखेंगे और इसके शॉल्डर जॉयंट कर लिए है अभी हम इसमें स्लीव अटेज़ करेंगे स्लीव को हमें उल्टा रखना है और इसके उपर हमें सिलाय लगा देनी है उसके बाद हम स्लीव की बॉर्डर को भी डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाय लगा देंगे दोनों स्लीव को हमें इसी तरह से अटेच कर देना है यह मैंने इसमें स्लीव अटेच कर दी है दोनों साइट से और इसकी बॉर्डर को भी मैंने फोल्ड कर दिया है अभी इसे हम उल्टा कर देंगे और साइट से हम दो इंच का गेब देते हुए इसमें सिलाय लगा देंगे उपर से नीचे तक दोनों सैट से हमें 2 इंच का गेब देते हुए इसमें सिलाय लगा देनी है उपर से नीचे तक उसके बाद हम नीचे की बॉर्डर को भी डबल फोल्ड करते हुए इसमें सिलाय लगा देंगे और इसी के साथ हमारा स्टाइलिश टॉप बनकर रेडी हो चुका है। और यह है इसका final loop friends I hope आपको आज का यह tutorial पसंद आया होगा अगर आपको आज का यह video पसंद आया तो इसे ज्यादा से ज्यादा like को और share करें और अगर अभी तक आपने हमारी चैनल को subscribe नहीं किया है तो इसे subscribe कर ले और साथ में bell icon को भी press कर देना ताकि आपको हमारे आने वाली वीडियो की notification सबसे पहले मिल सके मेरा यह video देखने के लिए thank you so much guys